चंद्र जी, बहुत स्वागत है आपका।
नमस्ते सर।
नमस्ते। सबसे पहले तो सर nifty पे अभी क्या राय है?
सर nifty आज के लिए वीक है, 450 और 350 का बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है nifty के लिए, तो डिप्स में बाय करना है सेल के बदले।
अच्छा, इस डिप को भी आप बाय कर रहे हैं और अभी आप डर नहीं रहे हैं? आपको नहीं लगता कि कुछ क्रूशियल सपोर्ट लेवल्स थे जिनको कि नजर रख रहे थे सारे एक्सपर्ट्स और वो अब टूटते हुए लग रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं लग रहा आपको?
नहीं सर, ये हेल्थी सिर्फ करेक्शन है और ये यहाँ से एक बार कुछ जो इंडिकेटर्स है उसमें ओवरसोल्ड फिर जा रहा है मार्केट, तो यहाँ से बाउंस आएगा और वो बाउंस स्ट्रांग होगा बाउंस।
ठीक है, ये बाउंस आएगा यहाँ से, तो फिर अगर आपकी राय के हिसाब से हम समझें तो इसका मतलब ये हुआ कि ये मौका है एंट्री करने का, नए सौदे बनाने का।
यस सर, पर थोड़ा और नीचे आ सकता है nifty, 450 तक आना चाहिए, 450 400 है वहां पे ऐड करना है,
अच्छा, नहीं 450 आज का लो है, 15,450 का आज का लो है।
तो वहां पर ऐड करना था और वापस अगर वो रिटेस्ट होता है तो वापस ऐड करना है। वो क्लोजिंग बेसिस बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, 450 350 का जोन बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है फिलहाल के लिए क्लोजिंग बेसिस।
अच्छा ठीक है, और ये मेरे ख्याल से वही लोज हैं जो कि इससे पहले 2 जून को थे,
यस सर.
है ना? ठीक है, तो ऑलमोस्ट उन्हीं लेवल्स पे आकर के और वापस फिर वापस चल रहा है, लेकिन चंद्र जी कह रहे हैं कि इसी के आसपास में फिर डिप्स में आपको मौके मिलेंगे और एंट्री कर सकते हैं। चंद्र जी, फिर आप अभी क्या कर रहे हैं, क्या शॉर्ट कर रहे हैं या बाय कर रहे हैं?
सर फिलहाल वेट कर रहे हैं, लेवल्स और नीचे मिलेंगे तो ऐड करना है। फिलहाल Bank Nifty ऐड किया जा सकता है इस प्राइस पर, और 33,800 आए तो वापस ऐड करना है।
अच्छा, इन लेवल्स पे आप Bank Nifty ऐड कर रहे हैं, मैं ठीक सुन रहा हूँ?
हाँ, और 33,600 700 आए तो फिर ऐड करना है।
अच्छा ठीक है, लेकिन बड़ा मुझे देख करके डर लग रहा है चार्ट को, और आप कह रहे हैं कि ऐड करना चाहिए।
सर ऑलमोस्ट लो पर चल रहा है और यहाँ पे जो ऑप्शन चेन है वहां पे जो पीसीआर की रीडिंग है वो 0.6 है, तो वो नियर टू ओवरसोल्ड है, तो यार शॉर्ट करके ज्यादा बेनिफिट नहीं है, कंपेयर टू लॉन्ग करके फायदा है।
ठीक है, Bank Nifty में चंद्र जी कह रहे हैं कि काफी गिरावट आ चुकी है और यहाँ से नीचे जाने का रिस्क कम है और ऊपर जाने के चांसेस ज्यादा हैं, तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो केवल बाइंग साइड पे है, इसलिए इसमें यहाँ पे बाई किया जा सकता है। ठीक है, स्टॉक्स में क्या कर रहे हैं सर आज, कहाँ से शुरू कर सकते हैं?
सर स्टॉक्स में एक अपडेट देना था पहले Globus Spirits का,
जी
वो 362 पे बाय दिया था।
और ज़बरदस्त मुनाफा वहाँ से दे चुका है। अभी क्या करना है सर?
सर अभी तो प्रॉफिट इसको बुक कर लेना चाहिए,
अब प्रॉफिट बुक कर लिया जाए, इसमें
पूरा कंप्लीट बुक करना चाहिए
पूरा कंप्लीट प्रॉफिट बुक किया जा सकता है Globus Spirits में। ये है चंद्र जी की राय। ठीक है, ये हमें जब आपने दिया था ये क्या लेवल्स पे था? ये
सर। 362
362 से और 570 के आसपास चल रहा है, 583 तक जाकर के आया है। चंद्र जी कह रहे हैं कि अब यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लीजिए और पूरी पोजीशन यहाँ पे क्लोज कर दीजिए इसको। ठीक है, तो ये अपडेट है Globus Spirits पे।
सर। एक
हाँ सर,
लास्ट आया था आपके चैनल पे तो मैंने एक स्टॉक अपडेट किया था बैंको इंडिया
कौन सा?
173 पे, बैंको इंडिया, Banco Products.
अच्छा, बैंको इंडिया, ठीक है। तो बैंको पे अब क्या राय है सर?
सर अभी होल्ड रखना है इसको। इसमें first target second target hit हो गया, 183 190 का टारगेट था, फर्स्ट और सेकंड हिट हो गए
ठीक है, तो दो टारगेट्स इसमें हिट हो चुके हैं, अभी भी होल्ड करना है। आगे इसमें आगे के टारगेट्स क्या दे रहे हैं सर?
सर। 200 और 225 अभी इंटैक्ट है
ठीक है, तो ये है राय बैंको इंडिया पे। ठीक है सर।
सर। एक स्टॉक दिया था टाटा मेटालिक, उसका स्टॉप लॉस हिट हो गया है, तो जिसने लिया वो एग्जिट कर सकता था
अच्छा, टाटा मेटालिक्स को एग्जिट कर दें, ये राय है। बाकी दो में पूरा प्रॉफिट बुक कर लें। एक में अच्छा ग्लोबस में पूरा बुक कर लें और बैंको में आप कह रहे हैं कि अभी भी बने रहें, अभी तीसरा टारगेट भी आ सकता है।
सर। पर जैसे जैसे टारगेट हिट हो रहे हैं वहां पार्ट प्रॉफिट बुक करना है, क्योंकि मार्केट हाइपर है और आज आप देखोगे तो मिड कैप स्टॉक्स में सेलिंग आ रही है थोड़ी, तो प्रॉफिट मिल रहा है तो प्रॉफिट बांध रहना चाहिए।
जी ठीक है, प्रॉफिट बांधना शुरू कर दें, ये राय है। ठीक है चंद्र जी, कोई और आपने दिया था जो कि अभी अपडेट जिसमें होना है कुछ?
नहीं सर अभी के लिए।
ठीक है, कुछ नया आज?
सर एक एनपी वेंचर तो 500 का था, पूरा टारगेट था, पूरा टारगेट हिट हो गया था उसका।
अच्छा ठीक, नो बड़ा टाइम एनबी वेंचर्स का।
नव भारत वेंचर
ठीक है, उसमें भी टारगेट।
उसमें 125 का टारगेट था लास्ट, पूरा हिट हो गया था इसका
ठीक है, ठीक है। अभी नई पोजीशन कुछ बना रहे हैं सर?
सर। नई पोजीशन मंडे के बाद
तो आज आप लॉन्ग वीकेंड आपने डिक्लेयर कर दिया, आज से छुट्टी शुरू कर दी जाए।
सर। नीचे में सिर्फ Bank Nifty और nifty प्लस करना है आज के लिए, nifty Bank Nifty में ट्रेड करना है
अच्छा अच्छा ठीक है, आज स्टॉक स्पेसिफिक ना होकर के इंडेक्स पे काम कर रहे हैं और nifty और Bank Nifty दोनों में सर फिर एक एक बार लेवल्स बता दीजिए। Bank Nifty में क्या कह रहे हैं कि क्या इन्हीं लेवल्स पे एंट्री किया जा सकता है या?
सर। एक यहाँ पर ऐड करना है और एक 33,700 800 है तो वहां पर ऐड करना है स्पॉट लेवल पे
अच्छा ठीक है, और ऊपर के टारगेट्स क्या देख रहे हैं फिर?
सर 34,200, 400, 500।
ठीक है, और Bank Nifty में?
सर Nifty में 450 आसपास है तो ऐड करना है, टारगेट 600 650 के वापस।
ठीक है, वापस आज के लोज के आसपास के अगर लेवल्स मिलते हैं nifty में तो फिर ऐड कर सकते हैं, और ऊपर के टारगेट्स आपको बता दिए हैं। तो ये मुनाफे के लिए अभी जो राय है वो केवल nifty और Bank Nifty पे बाइंग की राय है, बाकी स्टॉक्स में नई एंट्री की राय फिलहाल नहीं है। जो पुराने जो स्टॉक्स जो पहले से बताए हुए थे चंद्र जी ने, उसमें उन्होंने लेवल्स दे दिए हैं। प्रॉफिट किसी में फुल बुक करना है, किसी में पार्ट प्रॉफिट बुक करना है, लेकिन नई पोजीशन बनाने के लिए अभी नहीं कह रहे हैं। ठीक है चंद्र जी, मैं कुछ एक सवाल ले लेता हूँ, और एक दीपक मल्होत्रा जी का सवाल है Sudarshan Chemical पे, पूछ रहे हैं कि क्या करंट प्राइस पे एंट्री ली जा सकती है?
यस सर। हाँ सर। सर 680 के ऊपर लेना चाहिए एंट्री इसमें, तो उसमें वापस मोमेंटम स्टार्ट होगा।
ठीक है, करंट में नहीं, अभी 680 का वेट करें और उसके बाद इसमें एंट्री ली जा सकती है। ठीक है चंद्र जी, Avadh Sugar एक बार देख लीजिए।
Yes sir.
Rohit ji की, हाँ रोहित जी की पोजीशन है इसमें, कह रहे हैं 265 की इनकी खरीद है, क्या करना चाहिए, क्या प्रॉफिट बुक कर लें या अभी बने रहें?
Sir Avadh Sugar जब 300 सर उनको 50% प्रॉफिट बुक करना चाहिए और 50% के लिए 317 का क्लोजिंग में से स्टॉप लॉस लाके होल्ड रखना चाहिए इस पोजीशन को।
ठीक है रोहित जी, ये राय है आपके लिए, लेवल्स आपको बता दिए हैं। डिसिप्लिन का बहुत ध्यान रखिए क्योंकि बाजार थोड़ा उस तरीके से चल रहा है जहाँ पे डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। Nifty ऑलमोस्ट 1% गिर करके 15,540 के आसपास काम करता हुआ 15,450 तक गया था, और दोबारा अगर 15,450 के आसपास जाता है, जो कि चंद्र जी कह रहे हैं कि शायद जा सकता है, तो वहाँ पे एंट्री करी जा सकती है, वहाँ से बाइंग पोजीशन बनाई जा सकती है। अभी लेकिन जिस तरीके के लेवल्स पे है ये थोड़ा सा क्रिटिकल है, और कम से कम शॉर्ट टर्म के लिए तो बाजार जो है वो थोड़ा सा इस तरीके का एक हेल्दी करेक्शन जिसको कहते हैं कि वो दिखा रहा है, और उसको हेल्दी करेक्शन की तरह देखिए, समझिए, डरने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, ये नॉर्मल है, ये होता है बाजार के अंदर में, और ये सारी चीज़ें ऊपर नीचे होती रहेंगी। बने रहिए, लंबे अवधि के लिए रुके रहिए। ठीक है, हाँ चंद्र जी, आपने लंबी अवधि के लिए एक Aban ऑफशोर दिया था,
यस सर।
क्या हो रहा है अभी उसमें?
सर थोड़ा नीचे आ रहा है, अपने जोन की ओर बढ़ रहा है। अपने को 42 43 में ऐड करना है, तो शायद एक और लोअर सर्किट लगेगा तो अपने प्राइस तक आ जाएगा।
ठीक है, किस लेवल के नीचे आएगा तो आप बाइंग शुरू करेंगे?
सर 42 43 पे आएगा तो ऐड करूंगा।
तो 42 43 पे आता है तो Aban ऑफशोर में बाइंग के सिग्नल्स आएंगे और वहां से लंबी अवधि में और लंबे मुनाफे के लिए ये एक मल्टी बैगर का कैंडिडेट है जो चंद्र जी ने दिया है और इनका कहना है कि ये 10 गुने से भी कहीं ज़्यादा 200 मतलब 20 गुना और 25 गुना तक का भी मुनाफा दे सकता है लंबी अवधि में, तो इसको लेकर के रखना है। लेकिन लेवल्स आपको बता दिए कि एंट्री कब करनी, तो वो भी ध्यान रखिएगा। सर एक सवाल है राजेश जैन जी का, Kalyan jewellers पे पूछ रहे हैं। Kalyan jewellers आपके साथ में चंद्र जी अभी तक नहीं डिस्कस हुआ ना कभी?
नहीं सर, नहीं सर।
अच्छा ठीक है, ये कह रहे हैं इनकी 72 पे एंट्री है, अभी क्या करना चाहिए? 72 रुपए की खरीद है इनकी।
सर 76 उसके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, उसके नीचे बंद हो तो एक बार पोजीशन काट लेनी चाहिए।
कहाँ पे कह रहे हैं सपोर्ट एक बार फिर से?
76 का लेवल इसके लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है,
अच्छा ठीक है, 70,
उसके नीचे बंद हो तो काट लेनी चाहिए पोजीशन एक बार की।
ठीक है। तो राजेश जैन जी आपके लिए राय ये है कि अगर 76 के नीचे अगर खिसकता है तो अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिए, आप तभी प्रॉफिट में हैं अभी, उससे पहले अभी ठीक ठाक है। यहाँ पे इसमें बने रहें और आगे टारगेट्स क्या देख सकते हैं?
सर 85 90 95 आ सकते हैं इसमें।
ठीक है, 85 90 तक के टारगेट्स के लिए आप इसमें बने रह सकते हैं। चंद्र जी LIC housing अभी कैसा दिख रहा है?
सर ये काउंटर लास्ट 2 दिन से बहुत वीक चल रहा है और अभी इस पर 432 का 50 DMA का सपोर्ट है, वहां पर ये स्टॉक रुकना चाहिए, वहां से थोड़ा बाउंस आना चाहिए स्टॉक में।
ठीक है, तो इसमें एंट्री के लेवल तभी बनेंगे।
Yes sir.
ठीक है, संजीव कुमार जी का एक सवाल है सर, laurus lab में क्या अभी एंट्री करी जा सकती है?
सर जिसकी एग्जिस्टिंग पोजीशन है उसी को होल्ड रखना चाहिए।
नई एंट्री के लेवल्स,
सर नई एंट्री के लिए अभी नहीं है जगह।
नई एंट्री के लिए संजीव जी अभी जगह नहीं है और जिनकी पोजीशंस हैं वो बने रह सकते हैं।
सर ये स्टॉक 360 से ऑलरेडी नॉन स्टॉप 600 आया हुआ है, तो आप एकदम हायर एंड पे चढ़ रहे हो स्टॉक पे, तो नई एंट्री जस्टिफाई नहीं होगी इस भाव पे।
ठीक है, अभी बढ़ा हुआ है और काफ़ी चल चुका है, तो चंद्र जी कह रहे हैं कि अभी रुक जाइए और एंट्री करने के लिए लेवल्स अच्छे मिलेंगे। तो ये ज़्यादातर स्टॉक्स में अब आप ये समझिए कि जो गिरावट दिख रही है, जो छोटा करेक्शन दिख रहा है, ये वो करेक्शन है जहाँ पे कई सारे स्टॉक्स में थोड़ी सी पोजीशंस हल्की होंगी और आपको लेवल्स बेटर मिलेंगे। तो बहुत जगह आप इसलिए ये अच्छे हैं सवाल, और ये सवाल ज़रूर पूछते रहिए, एक्सपर्ट्स बताते रहेंगे, वो चार्ट देख करके और पैटर्न्स को देख करके बता देंगे कि कब एंट्री के लेवल हैं। तो कई बार हमें दिखता है, हम जितना चार्ट देख रहे होते हैं, जैसे इसी चार्ट को अगर हम देखें तो एक नोविस के हिसाब से, एक कम जानकारी के हिसाब से 5 दिन में अगर हमें ये दिख रहा है तो ये दिख रहा है कि एक अच्छा लेवल्स दिख रहे हैं। ये 630 के लेवल्स तक गया था, 600 के आसपास मिल रहा है, तो लगता है कि शायद ये नीचे गिरा हुआ है, अभी यहाँ से ले लेंगे तो वापस 650 और 700 के आगे के लेवल्स मिल सकते हैं। लेकिन जब चंद्र जी देखते हैं तो वो उसको देख करके और लंबे पैमाने पे और बाकी और बहुत सारी चीज़ें इंडिकेटर्स डाल करके तो वो बताते हैं कि ये बहुत ज़्यादा चला हुआ है। तो वो वहाँ से 630 से और 600 का नहीं देख रहे हैं और 598 नहीं देख रहे हैं, वो ये देख रहे हैं कि ये 480 से और 600 गया हुआ है, तो ये ऑलरेडी बहुत सारा चल चुका है। अभी कहीं पे इसमें थोड़ा सा एक वो आएगा, करेक्शन आएगा, या एक छोटा सा एक इसके अंदर में लोअर लेवल्स मिलेंगे, अच्छे भाव मिलेंगे, तब आप इसके अंदर में एंट्री कर लें। ठीक है चंद्र जी।
यस सर।
चंद्र जी एक और सवाल है Burger King पे, ये हमारे क्षितिज जी का सवाल है और ये सुबह एक बार और भी पूछ चुके हैं पहले भी, इसमें शायद इनको नुकसान हो रहा है। इनकी खरीद है 163 की, 163 की खरीद है और 154-55 के आसपास चल रहा है, क्या करना चाहिए?
सर 154 और 151 इसके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, जब तक होल्ड है तब तक इनको होल्ड रखना चाहिए और यहां से बाउंस आना चाहिए स्टॉक में, जो इनको इनका प्राइस तक ले जा सकता है।
ठीक है, ये लेवल
151 के नीचे दो पोजीशन लाइट कर लेनी चाहिए।
ठीक है, तो 151 के लेवल्स को वॉच करिए, अगर उसके नीचे जाता है तो फिर इसमें चिंता की बात हो सकती है और तब आपको बाहर निकलना है, अभी बने रह सकते हैं। ये कह रहे हैं ना चंद्र जी?
Yes sir.
ठीक है, दिनेश शर्मा जी का एक सवाल है।
जगह अच्छी बाउंस के लिए इसमें।
हाँ ठीक है सर, एक Prince pipe देख लीजिए, क्या 3 महीने के लिए इसको यहाँ पे खरीद के रखा जा सकता है?
सर खरीदने का लेवल बहुत पीछे रह गया, 548 से इसमें रैली हुई है। अब वापस नया मोमेंटम इसमें 715 के ऊपर बंद होगा तो इसमें वापस मोमेंटम आएगा नया।
ठीक है, तो ये राय है दिनेश जी आपके लिए Prince pipe पे। ठीक है चंद्र जी, फिर अभी भी आपको बाजार में आप वही कह रहे हैं कि nifty और Bank Nifty में ही केवल बाइंग की है, बाकी चीज़ों में आराम करना चाहिए। अभी एक लॉन्ग वीकेंड, आज से छुट्टी मनाना शुरू करते हैं।
यस सर, और सर Bank Nifty भी नीचे से 50 पॉइंट प्लस रिकवर हो चुका है।
अच्छा, तो वो वाले लेवल्स भी अब निकल गए हैं हाथ से?
सर वो जो स्पॉट लेवल में जो बाइंग की थी वहां से 50 पॉइंट प्लस हो चुका है।
अच्छा, वहाँ से ठीक है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के Globus Spirits से जो मुनाफा आया है वो स्पिरिट्स पे इस्तेमाल करके और वीकेंड उसमें मनाया जाए, और बाकी नई पोजीशन बनाने के लिए मंडे से फिर वापस शुरू करेंगे और ढूंढेंगे, कोशिश करेंगे। तो ये थे Chandra Surana ji. Thank you so much sir Chandra ji, हमारे साथ में जुड़ने के लिए। हैप्पी वीकेंड आपको, और फिर आपके पास आएंगे अगले हफ्ते में।
Happy weekend sir, thank you बुलाने के लिए।
Thank you.